सबी दर्शकों को नगरवासियों को नवरात्री की हार्थिक शपकामने दिना चाहूना नवरात्र का पावन अफसर शुरू हो चुका है अगले नौ दिनों तक मातरानी के पार्ट में लोग रहेंगे अनुष्ठान में रहेंगे पूजा करेंगे उनकी ध्यान करेंगे तो माता दुर्गा को देखते हुए और माता दुर्गा को आप समझें यह सिर्फ एक पूजा की चीज नहीं है यह एक सोच है और जितना आप इनके कहानियों को चीजों को समझेंगे तो आपको ही समझ में आगा कि एक सोच है और मातरानी की जो चीजें हैं जो भी संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं हमारे जो यह सनातन धर्ब में यह समाज को हमेशा एक संदेश देता है अपनी किसी भी पूजा से किसी भी भगवान की कहानी से तो उस संदेश को समझना है लोगों को यह समझना है कि जो समाज में महिलाओं का सम्मान पूर तहा दिया जाए यह से कहने की बात नहीं होनी चाहिए और इश्वर ने भी हमेशा जो मातरानी हैं हमेशा उन्हें उपर रखता है और जबी भी कोई चीज जरुवत पड़ी है तो मातरानी की जो कहानिया है उसमें यही संदेश जाता है कि अगर भगवानशिप को जरुवत थी तो भी मातरानी ने मांकाली का रूप लिया माधुगा का रूप लिया शक्ती का रूप लिया तो सब तरह से नूनने हमेशा लूग की जो मदद करी है महिला शक्ती उसके बina कोई काम नहीं हो سकता भगवान शिव ने जो अर्थ नारिश्वर रूप ले करके दोगों को इस संदेश देने की कोशिश की के नर नारी अलग-अलग नहीं है ये एक ही है दोनों की पावर्स एक हैं सब कुछ एक है तो ये एक सोच है इस सोच को समझना है अपनी सोच को बदलना है और महिलाओं के सशक्ति करण और संमान के लिए आगे बढ़ना है और इस बार तो एक चीज ऐसी भी हुई कि इधर नवरात्रे शुव हैं और कल ही इंटरनेशनल डॉटर्टर्स दे भी गया है तो मैं इस पर भी कहना चाहूंगा कि लोग जो है सिर्फ इंटरनेशनल डॉटर्टर्स दे आ लगाएं न लगाएं पर अपने दिल के उपर जरूर लगा लें और महिला सशक्ति करण को ही हलके में न लें यह बहुत जरूरी चीज है बिना महिलाओं के समाज का आगे बढ़ना बहुत मुश्किल है जैसा कि लगातार सरकारें देती आई है कि बेटी बढ़ाओ बेटी पढ़ाओ देश की बेटियां बढ़ेंगी तो भी देश आगे बढ़ेगा